Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक और आज ला रहा हूं मैं आपके लिए N C E R T polity class seventh के एम सी क्यू। देखिए, इसी क्रम में आज हमारा यहाँ पर चैप्टर नंबर एट है। यहाँ पर हम बाजार में एक कमीज चैप्टर से संबंधित एम सी क्यू प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं मैं क्या क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। आज का पहला प्रश्न है आपका, वस्त्र निर्माण प्रक्रिया के श्रृंखलाबद्ध चरणों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर पूछा गया है कौन सा कथन असत्य है। देखिए, जो आपका कपड़ा बनता है उसको कपड़े को तैयार करने की पूरी प्रक्रिया होती है कि कहाँ से कच्चा माल आएगा, कच्चा माल कैसे प्रसंस्कृत किया जाएगा, प्रसंस्करण के बाद क्या क्या किया जाएगा, उसके बाद कपड़ा बनता है। पूरी एक प्रक्रिया है। उस प्रक्रिया से संबंधित आपको यहाँ पर ये पांच प्रश्न दिए, पांच जो है यहाँ पर स्टेटमेंट दिए हुए हैं। इनको देखते हुए आपको यहाँ पर डिसाइड करना है कि भाई कौन कौन सा इसमें चरण आ रहा है या कौन सा नहीं आ रहा है। पहला यहाँ पर ऑप्शन है आपका, परंपरागत रूप से कपड़ा निर्माण उद्योग में कच्चे माल के रूप में कपास का इस्तेमाल किया जाता है। सेकंड, किसान कपास के पौधों पर आए डोडे पकने के बाद उन्हें इकट्ठा कर जिनिंग मिल को बेच देता है। थर्ड, जिनिंग मिलें कपास के बीज हटाती हैं और दबाकर कपास के गट्ठर बनाती हैं। चौथा है, सूत मिलें कपास के गट्ठरों को खरीदकर उनसे धागा बनाती हैं। पांचवा है, अंतिम प्रक्रिया में कपड़ा निर्माण इकाइयां सूत मिलों से धागा खरीदकर उनसे वस्त्र बनाती हैं। देखिए, कपड़े तो जो होते हैं आपके कई सारे मटेरियल को यूज करके बनाए जाते हैं, ये बात आप सब लोग जानते हैं। नायलॉन के कपड़े होते हैं, तमाम जो मटेरियल यूज करके कपड़े बनाए जाते हैं। लेकिन परंपरागत रूप से जो आपके कपड़े बनाए जाते हैं वो किससे बनाए जाते हैं? कपास से बनाए जाते हैं। तो यहाँ पर कपास का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, तो पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। अब कपास का जो पेड़ होता है, कपास के पेड़ में फल आते हैं, तो उन फलों को डोडा कहा जाता है, डोडा। ठीक है, और डोडा जो होता है उसी के अंदर कॉटन भरी होती है, यानी रुई भरी होती है। तो किसान क्या करता है, जैसे ही फल पक जाते हैं यानी डोडे पक जाते हैं, उनको इकट्ठा कर लेता है और इकट्ठा करने के बाद उसके बाद क्या करता है, कहीं आसपास के नियर बाई मार्केट में जाके बेच देता है। और वो मार्केट जो है, जिस मार्केट में इन्हें बेचा जाता है, वहाँ से इन्हें फिर जिनिंग मिल में भेज दिया जाता है। जिनिंग मिल में कार्य ये होता है कि जो फल हैं उन फलों को एकदम साफ करके छील कर उनसे रुई निकाल ली जाती है और रुई निकालने के बाद क्या किया जाता है, उनके गट्ठर बना दिए जाते हैं। गट्ठर बना के उसे कंप्रेस करके रख दिया जाता है। तो यहाँ पर सेकंड स्टेट बिल्कुल सही है कि भाई जो डोडे हैं, डोडे जिनिंग मिलों में जाते हैं। जिनिंग मिलों में क्या होता है, जिनिंग मिलें जो है कपास के बीज हटाती हैं और दबाकर कपास के गट्ठर बनाती हैं। तो थर्ड स्टेटमेंट भी यहाँ पर सही है। अब बाद में इसके बाद क्या प्रक्रिया आती है, इसके बाद आती है सूत काटने की। यानी कि आपको पता होगा जो कॉटन होती है आपकी, यानी रुई होती है, रुई से आपका जो है धागा तैयार किया जाता है। तो सूत मिलें क्या करती हैं, कपास के गट्ठरों को यानी जिनिंग मिल से खरीद लेती हैं और इससे फिर धागा बनाती हैं, धागे के बंडल बनाई बनाती हैं।
तो धागे के बंडल यहाँ बन गए। अब अंतिम प्रक्रिया में क्या होता है, अंतिम प्रक्रिया में जो कपड़ा मैन्युफैक्चरर होते हैं, कपड़ा निर्माण वाली इकाइयाँ होती हैं, वो सूत मिलों से यहाँ पर धागा खरीद लेते हैं। और आपने देखा होगा किसी कपड़े को आप ध्यान से देखें, उस कपड़े में असंख्य धागे होते हैं, इस तरह से असंख्य धागे उसमें होते हैं, ठीक है। आपने देखा होगा ऐसे करके तमाम धागे होते हैं। तो ये वही जो है आपका जो कपड़े वाली बड़ी बड़ी जो फैक्ट्रियां हैं वो यही करती हैं, सूत मिलों से कपड़ा जो है यहाँ पर धागा खरीद लेती हैं और धागा खरीदने के उपरांत उस धागे को मिलाकर कपड़ा बनाती हैं। तो यहाँ पर पांचों ही कथन सही हैं, पूरी प्रक्रिया यहाँ पर सही है। पूछा यह गया है कि भाई यहाँ पर कौन सा कथन असत्य है, तो इनमें से कोई भी कथन असत्य नहीं है, तो आंसर है आपका डी। क्वेश्चन नंबर सेकंड है आज आपका, तमिलनाडु में सप्ताह में दो बार लगने वाला इरोड का कपड़ा बाजार संसार के विशाल बाजारों में से एक है। इस संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है यहाँ पर कौन सा कथन सत्य है। पहला है, इस बाजार में आसपास के गांव में बुनकरों द्वारा बनाया गया कपड़ा भी बिकने के लिए आता है। सेकंड, गांव के पास कपड़ा व्यापारियों ने अपने कार्यालय स्थापित किए हैं। थर्ड है आपका, स्थानीय बुनकर व्यापारियों से ऑर्डर लेकर उनके अनुसार कपड़ा बनाकर यहाँ लाते हैं। चौथा, यहाँ के व्यापारी सिर्फ देश के भीतर ही वस्त्र निर्माताओं और निर्यातकों को उनके ऑर्डर के अनुसार कपड़ा उपलब्ध कराते हैं, ठीक है। तो ये देखिए पहला वाला स्टेटमेंट अगर हम देखें, जो इरोड का बाजार है वो अपने यहाँ तमिलनाडु का सबसे फेमस बाजार है और संसार का सबसे विशाल बाजार माना जाता है कपड़े का। तो यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर इसके गाँव या इरोड के आसपास के जो गांव के बुनकर हैं वो अपना बना हुआ कपड़ा यहाँ पर बेचने के लिए लाते हैं इस बाजार में। तो पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। सेकंड कथन की अगर हम बात करें तो सेकंड कथन को आप ध्यान से देखें, यहाँ पर लिखा है गांव के पास कपड़ा व्यापारियों ने अपने कार्यालय स्थापित किए हैं। ऑब्वियस सी बात है कि जब जो यहाँ पर जो अपने व्यापारी होंगे वो अपने कार्यालय गांव के पास तो स्थापित नहीं करेंगे, वो नगर में ही स्थापित करेंगे। तो ज़्यादातर व्यापारियों ने क्या किया है, नगर में अपने कार्यालय स्थापित किए हैं, यानी इरोड में अपने कार्यालय स्थापित किए हैं, ताकि जो गांव वाले हैं वो इरोड में अपना कपड़ा लाकर बेचते हैं तो उनके कपड़े को ये लोग कलेक्ट कर सकें, उनके कपड़े को ये लोग इकट्ठा कर सकें। तो सेकंड वाला स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, ये गाँव के पास नहीं खोले हैं बल्कि नगर में कपड़ा व्यापारियों ने अपने कार्यालय स्थापित किए हैं। थर्ड है आपका, स्थानीय बुनकर व्यापारियों से ऑर्डर लेकर उनके अनुसार कपड़ा बनाकर यहाँ लाते हैं। देखिए अगर हम कपड़ा निर्माण की बात करें, कपड़ा निर्माण की बात में थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात यह है, एक तरफ आपका होता है बुनकर, यहाँ पर एक होता है बुनकर, और बुनकर के बाद यहाँ पर बीच में होता है आपका व्यापारी, जिसे हम ट्रेडर कहते हैं, आमतौर पर जिसे हम ट्रेडर कहते हैं, व्यापारी, और इसके ऊपर होती है कोई भी फैक्ट्री या फर्म। तो यहाँ पर ट्रेडर होता है बिचौलिए की तरह। ट्रेडर क्या करता है, बुनकर को ऑर्डर दे देता है कि भाई हमें इतने फीट कपड़ा या इतने मीटर कपड़ा चाहिए या इतने बंडल कपड़ा चाहिए। तो ये बुनकर जो होता है ट्रेडर को कपड़ा बनाकर तैयार करता है, ये उसके बदले उसे भुगतान करता है और ट्रेडर इस कपड़े को ले जाकर किसी मिल में या किसी जो है जहाँ पर कपड़े से विभिन्न प्रकार के उत्पाद बनाए जाते हैं, जैसे कमीज बनाई जाती है, आपकी पैंट बनाई जाते हैं, बहुत सारी चीज़ें कपड़े से बनाई जाती हैं। तो फिर उन जो कंपनियों को ट्रेडर ये कप, जो कपड़ा ये वाला बेच देते हैं, जिससे कपड़े के विभिन्न विभिन्न उत्पाद बनाए जाते हैं। तो यहाँ पर वही होता है कि भाई ट्रेडर बताते हैं कि हमें किस तरह का कपड़ा चाहिए, सूती कपड़ा चाहिए या मलमल का कपड़ा चाहिए, तमाम तरह के कपड़े होते हैं, कौन सा कपड़ा चाहिए। तो स्थानीय बुनकर व्यापारियों की डिमांड के अनुसार कपड़ा बनाकर यहाँ पर लाते हैं। तो थर्ड कथन यहाँ पर बिल्कुल सही है। चौथा है यहाँ पर, यहाँ के व्यापारी सिर्फ देश के भीतर ही वस्त्र निर्माताओं और निर्यातकों को उनके ऑर्डर के अनुसार कपड़ा उपलब्ध कराते हैं। ऑब्वियस सी बात है, अगर आप थोड़ा सा सोचें, देखिए तमिलनाडु का जो इरोड वाला कपड़ा व्यापार बाजार है ये संसार का सबसे विशाल माना जाता है। तो संसार का जब माना जाता है तो ऑब्वियस सी बात है ये देश के भीतर तो इनका व्यापार नहीं चलता होगा, यानी यहाँ के व्यापारी विदेशों में भी इनके संबंध होंगे, विदेशों में भी कपड़ा भेजते होंगे। तो यहाँ के व्यापारी व्यापारी व्यापक रूप से व्यापार करते हैं, जिसमें आपके देश विदेश हर जगह के निर्माता और निर्यातकों को एक ऑर्डर के अनुसार कपड़ा उपलब्ध करवाते हैं। तो यहाँ पर चौथा वाला कथन गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर लिखा है सिर्फ देश के भीतर ही नहीं, देश के भीतर ही नहीं बल्कि देश के बाहर भी एक निर्माता और निर्यातकों को कपड़ा ऑर्डर के अनुसार उपलब्ध करवाते हैं। तो यहाँ दूसरा और चौथा कथन गलत है, पहला और तीसरा कथन सही है। तो आंसर है आपका ए, केवल एक और तीन। क्वेश्चन नंबर थर्ड है आज आपका, भारत में प्राचीन समय से ही वस्त्र निर्माण उद्योग परंपरागत अर्थव्यवस्था का आधार रहा है। वस्त्र निर्माण की दादन व्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहां पर पूछा गया है कौन सा कथन असत्य है, गलत कौन सा है। पहला है, इस व्यवस्था में बुनकरों को सूत खरीदने के लिए अपना पैसा नहीं लगाना पड़ता और साथ ही तैयार कपड़ों को बेचने की व्यवस्था भी हो जाती है। सेकंड है, बुनकरों को प्रारंभ में ही पता चल जाता है कि उन्हें कौन सा कपड़ा बनाना है और कितना बनाना है। थर्ड है आपका, कच्चे माल को प्राप्त करने और तैयार माल की बिक्री के लिए भी व्यापारियों पर बनी निर्भरता के चलते व्यापारियों का बहुत वर्चस्व बन सक जाता है। चौथा है, इस अर्थव्यवस्था में बुनकर व्यापारी से यह जान सकते हैं कि वे किसके लिए कपड़ा बना रहे हैं और वह किस कीमत पर बेचा जाएगा। जैसा कि मैंने आपको पहले वाले प्रश्न में कॉन्सेप्ट क्लियर कर दिया था, व्यापारी कोई फर्म नहीं है, व्यापारी एक मध्यस्थ का रोल निभा रहा है, यानी कि एक कंपनी के बीच और बुनकर के बीच एक मध्यस्थ का रोल निभा रहा है। ठीक है, समझने वाली बात यह है। दादन व्यवस्था में होता क्या है, दादन व्यवस्था में ये होता है, वैसे आमतौर पर जो आपके बुनकर होते हैं वो इतने ज़्यादा गरीब होते हैं कि कच्चा माल खरीद कर, जो सूत वगैरह है खुद से खरीद कर कपड़ा बनाना, जो है कपड़ा जो है अपने आप नहीं बना सकते, क्योंकि इतना ज़्यादा इन पर लागत भी आती है, मशीनें भी इन्हें जो है लेनी पड़ती है, मशीनों से जुड़े हुए इक्विपमेंट इन्हें जो अपडेट करने पड़ते हैं समय समय पर। अब तो पावर लूम या हैंडलूम वाले नहीं, अब हैंडलूम से अपग्रेड होकर पावर लूम वाली मशीनें आ गई, यानी बिजली से चलने वाली मशीनें आ गई हैं, तो उनमें भी खर्चा होता है।
तो होता ये है दादन व्यवस्था में, दादन व्यवस्था में यहाँ पर इन्हें जो है रॉ मटेरियल कौन प्रोवाइड करवाता है, रॉ मटेरियल व्यापारी प्रोवाइड करवाते हैं और व्यापारी इनसे शुरुआत में ही तय कर लेते हैं कि हम आपको कच्चा माल प्रोवाइड करवा रहे हैं और आपको इतनी लागत दे देंगे, इसके बदले में आप हमें ये बना हुआ माल देंगे। तो यहाँ पर बुनकर बनाने को तैयार इस वजह से हो जाते हैं कि बुनकर को कोई अतिरिक्त लागत नहीं लग रही होती है, बुनकर को शुरुआत में कुछ लगाना नहीं पड़ रहा होता है, तो इसलिए बुनकर यहाँ बनाने को तैयार हो जाते हैं। अगर मान लीजिए बुनकर को खुद से रॉ मटेरियल खरीदना पड़े, बुन बुनकर खुद से सूती जो धागा खरीदने कहीं जाए तो उसे पैसा देना पड़ेगा, ब्याज पर पैसा उठाना भी पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर स्वयं व्यापारी उसे प्रोवाइड करवा रहा है कि हम आपको रॉ मटेरियल भी दे रहे हैं और आपका बना हुआ कपड़ा हम भी ले जा रहे हैं। तो ऐसे करके व्यापारी यहाँ पर सॉरी बुनकर यहाँ पर राजी हो जाते हैं। तो यहाँ पर वही है, इस व्यवस्था में बुनकरों को सूत खरीदने के लिए अपना पैसा नहीं लगाना पड़ता है और साथ ही तैयार कपड़ों को बेचने की व्यवस्था भी हो जाती है। तो पहला वाला कथन यहाँ बिल्कुल सही है। बुनकरों को जब ऑर्डर दिया जाता है तो ऑर्डर के शुरुआत में ही व्यापारी इन्हें स्पष्ट कर देते हैं कि आपको किस प्रकार का कपड़ा तैयार करना है और कितनी क्वांटिटी में तैयार करना है। तो बुनकरों को स्टार्टिंग में पता चल जाता है कि हमें कौन सा कपड़ा बनाना है और कितना बनाना है। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है दादन व्यवस्था की, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, यहाँ पर जो बुनकर है ये बना हुआ कपड़ा केवल और केवल उसी संबंधित व्यापारी को बेच सकते हैं, किसी और को नहीं बेच सकते हैं। अब उसको क्यों बेचेंगे? सबसे बड़ा रीजन ये है क्योंकि उसने ही आपको रॉ मटेरियल प्रोवाइड करवाया है, उसने ही आपको कच्चा माल प्रोवाइड करवाया है और आपने शुरुआत में उस पर उससे जो अनुबंध कर लिया था कि हम आपका कच्चा माल लेकर आपको तैयार माल देंगे। तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर जो बुनकर होता है वो बंध जाता है, यानी इसे हर हाल में ही उसे जो है माल बेचना पड़ेगा। तो इसके घाटे भी होते हैं। अब जैसे मान लीजिए मार्केट में प्राइस ज़्यादा है और इसने आपसे पहले ही तय कर दिया कि नहीं हम तो भाई चालीस के भाव ही ले जाएंगे और मार्केट में मान लीजिए सत्तर रुपये का भाव है, कपड़े का भाव है, मीटर के हिसाब से चल रहा है, तो क्या है व्यापारी को सॉरी बुनकर को तो घाटा ही हो रहा है, लेकिन बुनकर की मजबूरी है क्योंकि बुनकर ने पहले ही सौदा कर लिया है। तो यहाँ पर वही होती है होता है कच्चे माल को प्राप्त करने और तैयार माल की बिक्री के लिए व्यापारियों पर जो उनकी निर्भरता की वजह से क्या होता है, यहाँ पर व्यापारियों का वर्चस्व बन जाता है। तो थर्ड कथन यहाँ पर सही है। चौथा कथन है आपका, इस व्यवस्था में व्यापारी जो है बुनकर व्यापारी से यह जान सकते हैं कि वे किसके लिए कपड़ा बना रहे हैं और वह किस कीमत पर बेचा जाएगा। ठीक है, ये चौथा वाला स्टेटमेंट गलत है। यहाँ पर बुनकर बिल्कुल नहीं जान पाता है कि ये कपड़ा कहाँ जाएगा, व्यापारी इसको कितने दाम पर बेचेगा, कोई मतलब नहीं है। बस बुनकर और व्यापारी का जो सौदा हो गया उससे ज़्यादा इन्हें कुछ नहीं मालूम होता है। यानी उसने मान लीजिए व्यापारी इन, इन पर चालीस रुपये मीटर के हिसाब से कपड़ा तैयार करवाया, अब हो सकता है भाई व्यापारी किसी अच्छी खासी कंपनी में जाकर वही कपड़ा हंड्रेड रुपये मीटर के हिसाब से बेचते, तो ये कुछ नहीं बताता, व्यापारी इन्हें बिल्कुल जानकारी नहीं देता है कि कपड़ा आप किस हम कहाँ पर बेचेंगे, किस कीमत में बेचेंगे, ये बिल्कुल जानकारी नहीं मिलती है इन्हें और ना ही इन्हें जानने का ये हक होता है। तो यहाँ पर चौथा वाला कथन गलत हो जाएगा। यहाँ पर पूछा यही गया है कि कौन सा कथन असत्य है, केवल चौथा कथन असत्य है, तो आंसर है आपका बी, केवल चौथा।
क्वेश्चन नंबर फोर है आज आपका, व्यापारियों के ऊपर निर्भरता को कम करने और बुनकरों की आमदनी बढ़ाने के लिए सहकारी व्यवस्था एक साधन है। बुनकर सहकारी संस्थाओं के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पूछा गया है कौन सा कथन आपका सही है। पहला है यहाँ पर, एक सहकारी संस्था में वे लोग जिनके हित समान हैं इकट्ठे होकर परस्पर लाभ के लिए काम करते हैं। सेकंड, सहकारी संस्था में बुनकर सूत व्यापारी से सूत प्राप्त कर उसे आपस में बांट लेते हैं। थर्ड है आपका, सहकारी संस्थाएं विक्रय का कार्य नहीं करती, इसमें व्यापारी की भूमिका बनी रहती है। चौथा है आपका, सरकार हस्तकरघा बुनकर सहकारी समिति से भी कपड़ा कपड़ा खरीदकर को-ऑप्टेक्स नामक दुकानों के माध्यम से बेचती है। देखिए, सहकारी संस्थाएं क्यों बनाई गई? अगर हम बात करें आपके जो स्थानीय बुनकरों की बात करें तो ऑब्वियस सी बात है, स्थानीय बुनकरों में हर घर में बुनकर जो कपड़ा तैयार करते हैं और घर में उनके एक या दो मशीनें लगी होती हैं जिनके जिन्हें परिवार के सदस्य चला रहे होते हैं। अब ये एक या दो जो मशीनें लगी हैं, ये ऑब्वियस सी बात है पूरी फैक्ट्री की या पूरी व्यापारी की जो डिमांड है उसको तो पूरा नहीं कर पाएंगे। यानी एक व्यापारी जो होगा वो दस बारह बुनकरों से अपना बुकिंग करेगा, यानी ये बुनकर कहेगा कि हम आपको पाँच सौ मीटर कपड़ा बना के देंगे, इससे बुक कर लेगा, इससे बुक कर लेगा, यानी ऐसे करके तमाम बुनकरों को ये ठेका देकर आएगा व्यापारी। अब यहाँ पर क्या है, सहकारी संस्था में पहली वाला स्टेटमेंट अगर आप देखें कि सहकारी संस्था में वे लोग जिनके हित समान है इकट्ठे होकर परस्पर लाभ के लिए काम करते हैं। मान लीजिए सपोज that Erode एक, जैसे इरोड का ही एग्जाम्पल ले लें, यानी इरोड नाम का एक गांव है, एक एग्जाम्पल ले रहा हूं मैं। अब इरोड गांव में हंड्रेड बुनकर रह रहे हैं। अब इन हंड्रेड बुनकर ने मिलकर अपना एक यूनियन बना लिया। यूनियन ये बना लिया कि भाई हमारे पास जो भी ऑर्डर आएगा हम वो ऑर्डर सब में बांट लेंगे, आपस में बांट लेंगे, ठीक है। तो इससे क्या होगा, सभी को लाभ भी मिलेगा और जो अभी व्यापारी मोलभाव कर रहा था हर बुनकर से, यानी इससे तीस रुपये के भाव में मोलभाव कर लिया, अब दूसरे से पच्चीस के भाव मोलभाव कर लिया, अब वो मोलभाव नहीं हो पाएगा। अब जो रेट होगा वो फिक्स होगा और सभी को बराबर उसका मुनाफा मिलेगा। तो यहाँ पर वही करते हैं कि सहकारी संस्था में सभी लोग जिनके हित समान है इकट्ठे होकर परस्पर लाभ के लिए काम करते हैं। अब यहाँ पर सहकारी संस्था में क्या होता है, बुनकर सूत व्यापारी से सूत प्राप्त कर लेते हैं और उसे आपस में बांटकर जो है कपड़ा बनाते हैं। तो यहाँ सेकंड वाला कथन भी यहाँ पर सही है। सहकारी संस्था में यहाँ पर बताया गया कि विक्रय का कार्य नहीं करती हैं। देखिए, सहकारी संस्था में विक्रय का कार्य भी होता है। यहाँ पर विक्रय का कार्य इसलिए होता है, यहाँ पर व्यापारी का रोल खत्म हो जाता है, क्योंकि जहां जहां पर सहकारी संघ बने होते हैं वहां पर कंपनियां सीधे सहकारी संघ को ऑर्डर देती हैं। तो ऐसे में व्यापारी यानी मीडिएटर का रोल खत्म हो जाता है। यानी कंपनियां सीधे संघ, क्योंकि मालूम है एक यूनियन बना हुआ है हंड्रेड लोगों का, तो उस यूनियन में जाके जो यूनियन लीडर होता है उसको सीधा सीधा बोल देती हैं कि हमें इतने मीटर कपड़ा चाहिए, यानी दस हज़ार मीटर कपड़ा चाहिए हमें, ठीक है, तो आपको इतने रुपये में हम देंगे। तो कंपनियां सीधे इनसे कॉन्टैक्ट करती हैं। तो यहाँ पर व्यापारी की भूमिका जो है खत्म हो जाती है। और यहाँ पर हम कह सकते हैं कि सहकारी संस्थाएं जो होती हैं, यहाँ लिखा है विक्रय का कार्य नहीं करती, नहीं, यहाँ पर ये विक्रय का कार्य भी करती हैं, ठीक है। तो थर्ड वाला कथन आपका गलत हो जाएगा।
चौथा कथन देखें, सरकार हस्तकरघा बुनकर सहकारी समिति से भी कपड़ा खरीद कर को ऑप्टेक्स नामक दुकानों के माध्यम से बेचती है। ठीक है, गवर्नमेंट भी इन्हें जो है कहा जाए इनको प्रोत्साहित करने के लिए इनसे बना हुआ कपड़ा जो है वो खरीदती है और खरीद कर को ऑप्टेक्स नामक दुकानों के माध्यम से इन्हें बेचती है। तो चौथा वाला कथन सही है। इसके अलावा कुछ राज्यों ने भी इस ऐसी स्कीम निकाली है जिन स्कीमों के जरिए सहकारी जो बुनकर समिति है इसको यहाँ पर बढ़ावा देने का प्रयास किया गया है। जैसे तमिलनाडु का एग्जाम्पल ले लेते हैं। तमिलनाडु ने क्या किया है कि अपने जो स्कूली बच्चे हैं, प्राइमरी के स्कूली बच्चों को जो मुफ्त में यूनिफॉर्म वगैरह दी जाती हैं, तो उस यूनिफॉर्म में लगने वाले कपड़े को जो तमिलनाडु सरकार है वो इन्हीं बुनकर सहकारी समितियों के जरिए खरीदती है। ठीक है, तो ऐसे बहुत सारे राज्य हैं जिन्होंने इनको प्रोत्साहित करने के लिए, इनको आगे बढ़ाने के लिए गवर्नमेंट स्कीम के तहत जो सरकारी जो ज़रूरतें हैं उनके लिए कपड़ा चाहिए होता है वो इनसे खरीद लेती हैं। तो यहाँ पर आपको पहला और दूसरा और चौथा कथन सही है यहाँ पर आपका, तो यहाँ पर आंसर होगा डी, तीसरा वाला गलत है। क्वेश्चन नंबर फाइव है आज आपका, वस्त्र निर्माण श्रृंखला में सभी को एक जैसा लाभ नहीं मिलता। वस्त्र निर्माण प्रक्रिया में विभिन्न स्तरों पर मिलने वाले प्रतिफल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यानी हम यहाँ पर देखते हैं कि एक जो वस्त्र निर्माण प्रक्रिया है पूरा एक पूरा चैन है। यानी कि यहाँ पर लोअर लेवल पर क्या आएगा, किसान आएगा जो कि कपास की खेती कर रहा है, उसके बाद कपास के बाद स्थानीय व्यापारी, छोटा मोटा व्यापारी जो कपास के डोडे इकट्ठा कर रहा है, फिर जिनिंग मिल में बेच रहा है, जिनिंग मिल वाले आएंगे, जिनिंग मिल के बाद आएगा सूती सूती कपड़ा बनाने वाले, यहाँ पे सूती जो सॉरी सूती धागा बनाने वाले, जहाँ पे सूती धागा तैयार किया जा रहा है। सूती धागा के बाद आएगा फैक्ट्री जो कि कपड़ा तैयार कर रही है, कपड़े के बाद दूसरी फैक्ट्री आएगी जो कपड़े से बने विभिन्न उत्पादों को तैयार कर रही है, फिर मार्केट का रोल आएगा, मार्केट में कपड़ा एंड में बिक रहा है वो। ठीक है, तो एक लंबी प्रक्रिया है, यानी एक पूरी लंबी प्रक्रिया है। तो यहाँ पर सबसे पहले स्तर पर देखते हैं, इस श्रृंखला में सबसे निचले स्तर पर मौजूद किसानों को सबसे ज़्यादा संघर्ष का सामना करना पड़ता है, फिर भी उसे लाभ नहीं मिल पाता। सेकंड, स्थानीय बुनकरों और वस्त्र निर्माण फैक्ट्री में कार्यरत मजदूरों को भी बहुत कम मेहनताना मिल पाता है। थर्ड है आपका, माल की खरीद बेच करने वाले व्यापारियों की स्थिति बीच की रहती है, वह ना तो बहुत ज़्यादा कमा पाता है ना ही घाटे में रहता है। चौथा है आपका, इस प्रक्रिया के अंतिम पायदान पर मौजूद सुपरमार्केट्स या बड़े दुकानदार वस्त्रों से निर्मित विभिन्न प्रकार के उत्पादों को बेचकर ज़्यादा मुनाफा कमाते हैं। देखिए यहाँ पर इस श्रृंखला में सबसे निचले स्तर पर किसान आता है, यानी कि जो खेती करने वाला है किसान है वही आता है। तो आपने देखा होगा किसान को मौसम की मार भी झेलनी पड़ती है। इसके अलावा किसान छोटी पूंजी वाला होता है, कभी बारिश हुई या नहीं हुई, ठीक है, ये मौसम खराब रहा, विषम परिस्थितियां रहीं, या फिर घर में कोई यानी घर में कोई घटना घटित हो गई, तो उस वजह से किसान को सबसे ज़्यादा संघर्ष करना पड़ता है। किसान जो है सूदखोर से ब्याज पर ऋण भी लेता है और ब्याज पर ऋण लेने की वजह से यानी कर्ज लेने की वजह से क्या होता है, उसे अपनी फसल औने पौने दाम में बेचनी पड़ती है सूदखोरों को, क्योंकि वहाँ पर ब्याज बहुत ज़्यादा लग रहा होता है और यही लोग खरीद लेते हैं फसल को। तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा संघर्ष किसानों को करना पड़ता है और उन्हें उतना ज़्यादा लाभ नहीं मिल पाता है। तो पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। सेकंड है, अब यहाँ पर उसके बाद कौन आते हैं, फिर आते हैं आपके स्थानीय बुनकर या सूती कपड़ा निर्माण वाले आते हैं, या फिर जो वस्त्र निर्माण फैक्ट्री है उनमें कार्यरत मजदूर आते हैं। तो इनमें क्या है, स्थानीय बुनकरों को भी कोई लाभ नहीं मिलता है, क्योंकि स्थानीय बुनकरों से दादन जैसी व्यवस्था जो चल रही है, दादन व्यवस्था जैसी जो व्यवस्थाएं पुरानी व्यवस्थाएं प्रचलित हैं, उनकी वजह से स्थानीय बुनकरों की भी हालत जो है खस्ता हाल है, क्योंकि व्यापारी पहले से इन्हें जो है बुक कर लेते हैं कि आपको हमारा ही सामान बनाना है और हम ही बेचेंगे आप। तो ऐसे मजबूरी में ये भी आर्थिक अभाव में ये भी लोग रेडी हो जाते हैं कपड़ा बनाने के लिए। तो कहीं ना कहीं स्थानीय बुनकर हैं, सूती कपड़ा निर्माण वाले मजदूर हैं, या फिर वस्त्र निर्माण फैक्ट्री में कार्यरत मजदूर हैं, इनको भी कोई लाभ नहीं मिल पाता है, क्योंकि वस्त्र निर्माण फैक्ट्री में भी कोई ज़्यादा रुपया तो नहीं मिलता है, सस्ते दामों पर काम करवाया जाता है। सस्ते दामों पर काम इसलिए करवाया जाता है कि मान लीजिए इस लेवल पर ही बहुत ज़्यादा अगर प्राइस लग जाएगा, बहुत ज़्यादा पैसा खर्च हो जाएगा, तो ऑब्वियस सी बात है कपड़े की कीमत बढ़ जाएगी। तो यहाँ पर कोशिश यही की जाती है कि सस्ते से सस्ते मजदूर लगाकर कपड़ा निर्माण करवाया जाए। तो यहाँ पर सेकंड कथन भी सही है कि स्थानीय बुनकरों और वस्त्र निर्माण फैक्ट्री में कार्यरत मजदूरों को भी बहुत कम मेहनताना मिल पाता है। अगली स्थिति बताई गई है कि माल की खरीद बेच करने वाले व्यापारियों की स्थिति बीच की रहती है, वह ना तो बहुत ज़्यादा कमा पाता है और ना ही घाटे में रहता है। ये हकीकत बात है। जो मीडिएटर वाले व्यापारी हैं, यानी कि आपके यानी कि जो बना हुआ कपड़ा खरीद कर बड़ी बड़ी कंपनियों को बेचते हैं, जहाँ पर शर्ट वगैरह बनती है, पैंट वगैरह बनती है, और भी कपड़े से बनने वाले और भी उत्पाद वगैरह बनते हैं, उनको बेचते हैं। तो जो व्यापारी बीच के होते हैं ये ना घाटे में रहते हैं ना ही ज़्यादा बहुत ज़्यादा फायदे में रहते हैं, यानी कि ये फिर भी कहा जाए मुनाफे में ही रहते हैं। तो थर्ड वाला कथन आपका सही है। अंतिम पायदान पे क्या होता है कि आपके कपड़ा होता है, कपड़े से विभिन्न प्रकार के उत्पाद बनते हैं, जैसे शर्ट, पैंट और भी जो है लेडी गारमेंट वगैरह हैं, और बहुत सारे कपड़े कपड़ों के बहुत सारे प्रकार बनते हैं, ठीक है। और बाद में इन्हें सुपर मार्केट वगैरह में या बड़े दुकानदार इन्हें बेचते हैं, तो ऑब्वियस सी बात है वहाँ पर इनकी कीमत अच्छी खासी इनसे कीमत वसूली जाती है। तो सबसे ज़्यादा लाभ किसे होता है? सुपर मार्केट के मालिकों को होता है, बड़े बड़े दुकानदारों को होता है, क्योंकि फाइनल प्रोडक्ट यहाँ पर बिक रहा है और फाइनल प्रोडक्ट बिक रहा है तो इनकी मेहनत भी यहाँ पर नहीं लग रही इतनी ज़्यादा, लेकिन इन्हें लाभ ज़्यादा हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर चौथा वाला कथन बिल्कुल सही है, यानी ये सबसे ज़्यादा मुनाफा यही लोग कमाते हैं, बड़े बड़े मार्केट वाले। सबसे कम मुनाफा जो है वो इसे मिल रहा है, यानी सबसे कम मिल रहा है इसे किसान को। सबसे ज़्यादा कमा रहे हैं आपके सुपर मार्केट और बड़े दुकानदार कमा रहे हैं। तो यहाँ पर चारों ही कथन सही हैं आपके, तो आंसर है आपका डी, उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर सिक्स है आज आपका, बाजार में समानता स्थापित करने और उत्पादन में संलग्न विभिन्न स्तरों के व्यक्तियों के हितों को ध्यान में रखते हुए प्रजातांत्रिक सरकारों और विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय समूहों द्वारा उठाए गए कदमों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर पूछा गया है कौन सा कथन असत्य है।
देखिए, पहला स्टेटमेंट है आपका, सरकार विभिन्न प्रकार की कल्याणकारी योजनाएं चलाकर वस्त्र निर्माण प्रक्रिया में विभिन्न स्तरों पर संलग्न व्यक्तियों के हितों की रक्षा करती है। सेकंड, कभी कभी सरकार उचित मूल्य पर सरकारी संस्थाओं से कपड़ा खरीदकर उनकी मदद करती है। थर्ड है आपका, अंतर्राष्ट्रीय समुदाय ने संयुक्त राष्ट्र के माध्यम से सत्रह सतत विकास लक्ष्यों की ऐतिहासिक योजना में आठवां लक्ष्य उचित कार्य और आर्थिक वृद्धि रखा है। देखिए, बाजार में समानता बनी रहे, सभी को समान लाभ मिले, तो सरकार ने इसके लिए तमाम योजनाएं चलाई हैं। आपको याद होगा जो सहकारी समितियां वगैरह जो होती हैं, जो रजिस्टर्ड सहकारी समितियां वगैरह होती हैं, उनको लोन वगैरह भी दिया जाता है। यानी सरकार ने स्कीम निकाली है जिसके जरिए लोन वगैरह भी दिया जाता है, लोन माफ भी किए जाते हैं। साथ ही साथ जो किसान कपास वगैरह का उत्पादन करते हैं उनके लिए सरकार ने भी तमाम तरह की विविध विविध योजनाएं चलाई हुई हैं, जिससे कि उन्हें किसी सूदखोर के पास से धन नहीं लेना पड़े, सूदखोर के पास से जो ऋण नहीं लेना पड़े, सरकारी योजनाओं का लाभ लेते हुए उन्हें ऋण मिले, ठीक है, सस्ते दामों पर मिले, खाद पानी खाद बीज जो भी चाहिए हो उन्हें सस्ते दाम, कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ के माध्यम से सस्ते दामों पर मिले। तो सरकार यही कोशिश करती है कि हर स्तर का जो यहाँ पर जो है, हर स्तर का जो जो भी व्यक्ति है, संलग्न जो भी व्यक्ति है, उन सभी के हित बने बचे रहें। यानी कोई भी ऐसा ना हो कि उत्पादन की प्रक्रिया में जिसको कम लाभ हो, सरकार पूरा पूरा प्रयास करती है, लेकिन फिर भी ये होता है कि भ्रष्टाचार के चलते लोगों को लाभ नहीं मिल पाता है। कुछ एक लोग जो समझदार हैं, पढ़े लिखे हैं, तो वो लोग लाभ उठा पाते हैं, बाद बाकी लोग छूट जाते हैं। लेकिन सरकार ऐसा नहीं है सरकार कोशिश नहीं करती, सरकार कोशिश करती है। यानी कि आप देखते हो किसानों के लिए तमाम योजनाएं चलाई जाती हैं, बुनकर वगैरह हैं, इनको बचाने के लिए, बुनकरों को लाभ प्रदान करने के लिए आपने देखा होगा जो बिजली की रेट वगैरह होते हैं, यानी बिजली की दरें वगैरह होती हैं, जिन जिनसे इनके पावर लूम चलाई जाते हैं, तो उनकी दरें भी इनकी कम करके लगाई जाती हैं ताकि इनके हितों को संरक्षण मिल सके और ये ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन कर सकें। तो सरकार हर स्तर पर प्रयास करती है। तो पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। अगला स्टेटमेंट ये है कि भाई कभी कभी सरकार उचित मूल्य पर सरकारी संस्थाओं से कपड़ा खरीदकर उनकी मदद करती है। जैसा कि आपने एग्जाम्पल कहाँ का देखा, तमिलनाडु का देखा। तमिलनाडु में क्या है, जो सरकारी स्कूलों के लिए जो कपड़ा चाहिए था बच्चों की यूनिफॉर्म के लिए, तो इन्होंने तमिलनाडु सरकार ने यही किया कि सहकारी संस्थाओं से वो ऑर्डर दिया है और उनके जरिए ये कपड़ा खरीद रहे हैं। तो सेकंड वाला कथन भी यहाँ सही है कि कभी कभी सरकार भी प्रयास करती है कि इनको बढ़ावा दें और जितना भी हमें चाहिए, हमारी ज़रूरत के लिए चाहिए, वो किसी कंपनी से ना खरीद कर इन सहकारी संघों से हम कपड़ा वो खरीद लें। आगे बढ़ते हैं। देखिए, अंतर्राष्ट्रीय समुदाय ने आपके यू एन के माध्यम से जो सत्रह सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल रखे हैं, उनमें आपका आठवां गोल रखा गया है उचित कार्य और आर्थिक वृद्धि। यानी कहने का मतलब क्या है कि आप जो काम कर रहे हैं उसके लिए आपको जो प्रॉपर बन रहा है वेतन, प्रॉपर जो आपकी जो उसका उचित कार्य के लिए जो भी उसका जो बन रहा है, वेज बन रहा है, जो भी भत्ता बन रहा है, वो आपको मिलना चाहिए। यानी ऐसा ना हो कि कोई व्यक्ति अपना पूरा भरसक प्रयास कर रहा है और कोई सूदखोर या कोई जमाखोर व्यक्ति उसके उससे सस्ते दामों पे उससे वो चीज़ खरीद ले रहा है, तो ये बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पर आपने देखा होगा भारत सरकार भी इसके प्रति प्रतिबद्ध है। तो भारत सरकार ने तमाम तरह की कल्याणकारी योजनाएं चलाई हुई हैं, ये आपने यहाँ पर पहले स्टेटमेंट में भी देख लिया है। तो थर्ड कथन यहाँ बिल्कुल सही है कि ऐतिहासिक योजना योजना में आठवां लक्ष्य यहाँ पर रखा गया है उचित कार्य और आर्थिक वृद्धि। यहाँ पर तीनों ही कथन सही हैं आपके।
कोई भी कथन असत्य नहीं है, तो इनमें से कोई कथन असत्य नहीं है, यानी आंसर होगा आपका डी। तो ये था हमारा आज का वीडियो। I hope आप लोग आज का वीडियो लाइक शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।